नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएंगे सबसे महंगी मिलने वाली मिठाई, वो भी halwai style में। दोस्तों, आज हम बना रहे हैं kaju katli, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। बिल्कुल यूनिक सा तरीका है और बनाना बिल्कुल आसान है। पंद्रह मिनट में आपकी barfi बनकर रेडी हो जाएगी। तो चलिए बना लेते हैं आज की kaju katli. Kaju katli के लिए मुझे चाहिए यहाँ पर बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर तीन सौ ग्राम काजू। इस तरीके से आप चाहे तो साबुत वाले काजू मिलते हैं जो, वो भी ले सकते हैं, या फिर इस तरह से मार्केट में मिल जाते हैं, ये भी ले सकते हैं। आपने दोस्तों काजू को पाँच से छः घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है ताकि ये अच्छे से ठंडे हो जाए और आपको पीसने में इनको दिक्कत ना आए। यदि नहीं भी आप फ्रिज में रखते तब भी आपकी kaju katli बहुत ही अच्छी बनेगी। तो बस पीसते हुए आपने ध्यान रखना है कि इसको पल्स मोड पर पीसना है, यानी मिक्सी चलानी है और बंद करनी है। बस इसी तरीके से आपने काजू पीसने हैं, नहीं तो अगर आप मिक्सी को एकदम से चलाते रहेंगे तो इनका ऑयल निकल सकता है। तो इसलिए पल्स मोड पर ही इसको पीसे ताकि इसका अच्छे से पाउडर हमें मिल जाए। तो ये लिए मैंने काजू और इसको हम पीस लेते हैं, ग्राइंड कर लेते हैं। ये कर लिए हैं मैंने दोस्तों। एकदम से तो आपके ग्राइंड नहीं होंगे, ये आपने दो से तीन बार ग्राइंड करने पड़ेंगे, क्योंकि अगर एक ही बार में आप ज़्यादा बार मिक्सी चलाएंगे तो इनका तेल निकल जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों मैंने ये कूट लिए हैं, पहले दरदरे पीस लिए हैं, इनको हम छान लेते हैं। बारीक जो काजू है पिसा हुआ वो नीचे चला जाएगा और मोटा दरदरा ऊपर रह जाएगा। तो इस मोटे दरदरे को हमने दोबारा से ग्राइंड करना है, यानी इसको पीसना है दोबारा से मिक्सी में ले जाकर। तो इस तरीके से दोस्तों मैंने दो तीन बार में इसको पीस लिया है। लास्ट में अगर थोड़ा बहुत रह जाता है जो आप नहीं पीसना चाहते, इसको आप रख दें ताकि आपकी सब्जी की ग्रेवी में ये काम आ जाए। तो इस तरीके से मेरे पास हो गया काजू का पाउडर। अब दोस्तों जो ये बच गया है मैं इसको रख देती हूँ, इसको मैं सब्जी की ग्रेवी में यूज़ कर लूँगी। अब देखिए दोस्तों कितना फाइन सा पाउडर मेरे पास है काजू का। इसकी क्वांटिटी और बढ़ाने के लिए दोस्तों अगर आपके पास काजू कम है और kaju katli या काजू की barfi आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आपने इसमें एक चीज़ मिक्स कर लेनी है, वो है दोस्तों मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर मैंने यहाँ पर एक कप लिया है, उसको इसमें मिक्स करके एक तो इसका टेस्ट बढ़ जाएगा kaju katli का, और दूसरा आपकी क्वांटिटी भी ज़्यादा बढ़ जाएगी barfi की। बिल्कुल भी टेस्ट में फ़र्क नहीं आएगा और बल्कि ज़्यादा टेस्ट आएगा इससे। तो इस तरीके से आपने मिक्स कर लेना है, या फिर अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तब आप एक चीज़ और मिक्स कर सकते हैं इसमें। आपने लेने हैं मूंगफली के दाने। मूंगफली जो है वो अच्छे से रोस्ट करके आपने उसको भी पीस कर, यानी उसका भी अच्छे से पाउडर बनाकर वो इसमें मिक्स कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगेगी आपकी barfi. तो मैंने तो यहाँ पर मिल्क पाउडर मिलाया है इसमें एक कप, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप इसमें इलायची पाउडर भी मिला सकते हैं, लेकिन आज मैं यहाँ पर और कुछ भी नहीं डाल रही हूँ इसमें। अब दोस्तों चलते हैं गैस पर। दोस्तों गैस पर कढ़ाई रख दें और कढ़ाई में रखनी है आपने, ये मैंने लिया है एक कप शुगर ली है मैंने, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। 300 ग्राम काजू में 150 ग्राम चीनी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से आपने चीनी लेनी है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और जितनी मैंने चीनी ली है उससे आधा मैं पानी ले लेती हूँ, क्योंकि इसकी चाश बनानी है। चाश बनाने के लिए हमेशा इस बात का ध्यान रखें, जितना आप मीठा लेते हैं उससे आधा आप पानी ले लीजिए। तो इस तरीके से आपने इसको पिघलाना है चीनी को। तो ये मेल्ट हो चुकी है। अब इसको थोड़ा सा पकने देते हैं। पाँच से छः मिनट में आपकी चाश बनकर रेडी हो जाएगी। आप गैस को सिम रखें। सिम गैस पर बहुत ही बढ़िया आपकी चाश बन जाएगी। जब दोस्तों ये इस तरीके से एक तार की बन जाए चाश, ये देखिए दोस्तों एक तार की, एक तार आ रहा है इसमें बीच में, तो बस हमारी चाश बन चुकी है barfi बनाने के लिए। अब क्या करेंगे, इसमें धीरे धीरे आपने क्या करना है, जो हमने पाउडर बनाया था काजू का वो इसमें मिक्स करना है। आप थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करते जाएं, एक बार में सारा ना डालें, तो थोड़ा थोड़ा करके मिक्स कर लें इसको। अब देखिए दोस्तों बिल्कुल चाश और काजू बिल्कुल एकदम से सेट हो गए हैं, सारी चाश इसमें आ गई है काजू में। तो आपने क्या करना है, अब गैस को कर देना है बंद। अब इसकी एक गोली बनाकर देख लेते हैं। यदि आपकी गोली परफेक्ट बन जाए, यानी हाथ पे ना चिपके, तो आपकी barfi बनाने के लिए ये रेडी है डो। तो इस तरीके से दोस्तों काजू में सारी चाश मिल गई है। अब आपने इसको जमाना है। जमाने के लिए इसको क्या करेंगे, एक लेना है बटर पेपर। बटर पेपर पर आप थोड़ा सा घी लगा लीजिए, घी से ग्रीस कर लीजिए बटर पेपर, और उस पर आपने सारा मटेरियल ये फैला देना है। तो सारा आपने जो डो था हमने तैयार किया था इस पर डाल लेते हैं और इसको फैला देते हैं। आप जितने पतले पीस करना चाहते हैं या मोटे पीस करना चाहते हैं इसके, उस हिसाब से इसको फैला लीजिए। एक दूसरा बटर पेपर इस पर लगा लीजिए और बेलन की सहायता से इसको फैला लीजिए, क्योंकि ये थोड़ा सा गर्म है, अभी हाथ नहीं लगेगा तो इस तरीके से पेपर से ये प्लेन हो जाएगा ऊपर से। तो ये लीजिए दोस्तों, ये मैंने पूरा अच्छे से फैला लिया है। आप चाहे तो साइडें अभी काट सकते हैं या फिर आप बाद में काट सकते हैं। इसको गार्निश करने के लिए दोस्तों आप ड्राई फ्रूट यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आपने इसको kaju katli की तरह बनाना है तो आप इस पर लगा सकते हैं सिल्वर वर्क। इस तरीके से आप लगा लीजिए और इसको आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देते हैं। बस रूम टेम्परेचर पर ही आपने इसको रखना है, फ्रिज वगैरह में रखने की ज़रूरत नहीं है आपको। तो ये लीजिए दोस्तों, पंद्रह मिनट के बाद मैं आपको barfi दिखा रही हूँ। इस तरीके से ये सेट हो चुकी है। अब इसको चाकू से आप कट कर लीजिए, मन चाहे पीसीज इसके काट लीजिए, चाहे तो आप डायमंड शेप में काट सकते हैं या फिर चकोर शेप में भी आप इसको काट सकते हैं। ये मैंने पीसीज कर लिए हैं। आप चाहे तो दोस्तों आधे घंटे के बाद भी इसके पीसेस कर सकते थे, तो बिल्कुल स्मूथ आपके पीसेस उतरेंगे। तो ये मैंने पीसेस कर लिए हैं। ये देखिए दोस्तों कितने सुंदर पीसेस आए हैं। मैं आपको एक उठा कर दिखाती हूँ। तो इसको सर्व कर लेते हैं दोस्तों एक प्लेट में, या फिर कहीं आप लगाना चाहते हैं डिब्बे वगैरह में, इसे बंद करके रख सकते हैं। इसको मैं तोड़ के भी आपको दिखा रही हूँ। देखिए कितने अच्छे से सेट हो चुकी है। वाह, बिल्कुल नरम है और खाने में टेस्टी, मीठा भी बिल्कुल परफेक्ट है। आप मीठा अपने हिसाब से कर सकते हैं, कम लेना चाहते हैं मीठा तो कम ले लीजिए और थोड़ा ज़्यादा करना चाहते हैं तो ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप इस दिवाली पर ये मिठाई ज़रूर बनाएं। बाज़ार में बहुत ही महंगी मिठाई मिलती है ये, और घर में आप इस तरीके से आधे से भी कम रेट में इसे बना सकते हैं। तो दोस्तों आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी, कैसी हमारी barfi लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसी ऐसी रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।